रक्षाबंधन की अनसुनी कहानी। हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप सभी को रक्षाबंधन पर्व की बहुत बहुत शुभकामनाएँ। कहानी की कड़ी में सिकंदर ने पूरे विश्व में अपना परचम लहराने की सोच रखी थी। उसने चारों ओर युद्ध करते और जीतते हुए भारत की सीमा में प्रवेश किया। उसका सामना भारत के राजा पोरु से हुआ। राजा पोरु अत्यंत पराक्रमी, बलशाली और वीर पुरुष थे। उन्होंने सिकंदर को पहले ही युद्ध में धूल चटा दी। तब सिकंदर की पत्नी ने अपने पति की रक्षा के लिए राजा पोरु को राखी भेजी। राजा पोरु आश्चर्य में पड़ गए, लेकिन राखी के धागों का सम्मान करते हुए उन्होंने इसे अपने कलाई पर बांध लिया। जब सिकंदर और राजा पोरु का आमना सामना हुआ तथा पो, राजा पोरु ने सिकंदर को मारने के लिए तलवार उठाई, तब उन्हें कलाई में बंधी राखी दिख गई और तलवार को रोक दिया। वह बंदी बना लिए गए। दूसरी ओर जब सिकंदर ने राजा पोरु की कलाई पर अपनी पत्नी द्वारा भेजी हुई राखी देखी तो उन्होंने भी अपना बड़ा दिल दिखाते हुए राजा पोरु को मुक्त कर दिया और उनका राज्य वापस लौटा दिया। तो दोस्तों, कैसी लगी रक्षाबंधन पर हमारी कहानी? ऐसे महत्वपूर्ण जानकारियों तथा कहानियों को प्राप्त करने हेतु हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you. जय हिंद, जय भारत।